Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon for latest updates.
पीठ दर्द के लिए घरेलू उपचार। ठंडा और गर्म दबाव। आवश्यक सामग्री आइस पैक या गर्म पैक और तौलिया। विधि आइस पैक को एक तौलिया में लपेटकर दर्द वाली जगह पर 20 मिनट तक रखें या दर्द वाले क्षेत्र में 20 मिनट तक गर्म दबाव डालें। खुराक इसे दिन में कई बार करें। हर्बल तेल। आवश्यक सामग्री हर्बल तेल। विधि थोड़े से तेल को गर्म करें और गर्म में ही दर्द वाली जगह पर धीरे धीरे मालिश करें। खुराक इसे दिन में कई बार करें। लहसुन। आवश्यक सामग्री लहसुन, सरसों का तेल और नारियल का तेल। विधि एक पैन में 25 मिलीलीटर नारियल का तेल और सरसों का तेल डालकर इसमें 10 लहसुन के दानों को मिलाइए और लहसुन के बुरा होने तक इसे पकाइए और फिर इसे छान ले। खुराक इस तेल को गुनगुने में ही प्रभावित क्षेत्र पर लगाइए। अदरक। आवश्यक सामग्री अदरक पाउडर, काली मिर्च पाउडर और लौंग। विधि एक गिलास पानी में एक चम्मच अदरक पाउडर मिलाइए और कुछ मिनटों के लिए इसे उबाल ले। फिर इसमें आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और कुछ लौंग डालें और पाँच मिनट के लिए इसे उबाल लें। फिर इसे छान कर पी जाइए। खुराक इसे दिन में दो बार पिए। तुलसी की पत्तियां।
आवश्यक सामग्री तुलसी की पत्तियां और पानी। विधि: एक गिलास पानी में एक मुट्ठी तुलसी की पत्तियां डालकर इसे कुछ मिनटों तक उबाल ले। फिर इसे छान कर पी जाइए। खुराक: इसे रोजाना पिए। हल्दी पाउडर। आवश्यक सामग्री हल्दी पाउडर और दूध। विधि: एक गिलास गर्म दूध में एक चम्मच हल्दी पाउडर मिलाइए। खुराक: इसे रोजाना दो बार पिए। नींबू। आवश्यक सामग्री नींबू का जूस और नमक। विधि: एक गिलास पानी में एक नींबू का रस निचोड़े और इसमें एक चुटकी नमक डालकर अच्छे से मिलाइए। खुराक: इस मिश्रण को दिन में दो बार पिए। खसखस। आवश्यक सामग्री खसखस के दाने, रॉक कैंडी और दूध। विधि: एक चम्मच खसखस के दाने और रॉक कैंडी को मिलाइए। खुराक: इस मिश्रण को एक गिलास दूध के साथ मिलाकर दिन में दो बार पिए। कैमोमाइल अथवा बबून पाउडर। आवश्यक सामग्री कैमोमाइल पाउडर और पानी। विधि: एक गिलास पानी में एक चम्मच कैमोमाइल पाउडर मिलाकर कुछ मिनटों तक उबाल लें। फिर इसमें एक चम्मच शहद मिलाइए और छान कर पी जाइए। खुराक: इसे रोजाना दो बार पिए। गेहूँ।
आवश्यक सामग्री: गेहूँ, खसखस घास पाउडर, धनिया और दूध। विधि: एक मुट्ठी गेहूँ को रात भर पानी में भिगोइए और सुबह इसमें एक चम्मच खसखस घास पाउडर और धनिया पाउडर अच्छे से मिलाइए। फिर इसमें एक कप दूध मिलाकर कुछ मिनटों तक उबाल ले और जब तक यह गाढ़ा न हो जाए। खुराक: इसे रोजाना दो बार पिए। देखने के लिए धन्यवाद।